नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू study news. आज हम लोग इस वीडियो में Global Innovation Index 2021 के बारे में बात करेंगे कि ये क्यों होता है, इसका महत्व क्या है और इसकी शुरुआत कैसे हुई थी। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि Global Innovation Index कौन जारी करता है। तो इसे वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन द्वारा जारी किया जाता है, जिसे हिंदी में विश्व बौद्धिक संपदा संगठन कहते हैं। ये यूएन की पंद्रह इंपॉर्टेंट एजेंसियों में से एक है। इस इंडेक्स को दुनिया भर में बौद्धिक संपदा को बढ़ावा देने के लिए, यानी इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए और संरक्षित करने के लिए बनाया गया है। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि इसकी स्थापना करने की ज़रूरत क्या थी या इसकी स्थापना कब हुई और इसका महत्व क्या है। तो मैं बता दूं कि इसकी स्थापना 14 जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी। इसके हेडक्वार्टर आपको जेनेवा Switzerland में मिलेंगे और इसमें एक सौ तिरानवे देश सदस्य हैं और वर्तमान में इसके स्टेट हेड, हाँ इसमें सेक्रेटरी जनरल नहीं होता, इसमें स्टेट हेड होता है और वर्तमान में Daren Tang इसके स्टेट हेड हैं जो सिंगापुर के हैं। WIPO यानी World Intellectual Property Organization United Nations Economic and Social Council के अंडर कार्य करती है। अब आप सोच रहे होंगे कि बौद्धिक संपदा क्या होता है, इनोवेशन क्या होता है, इसका इंडेक्स क्यों बनाया जा रहा है। तो देखो, इनोवेशन और इन्वेंशन में फ़र्क होता है। इनोवेशन से आप समझ रहे होंगे कि इन्वेंशन कोई खोज हो रही है या जो नई खोज होती है उसके बारे में बताया जाता होगा, तो ऐसा नहीं है। इनोवेशन अलग है और इन्वेंशन अलग है। इन्वेंशन किसी नई चीज़ की खोज के लिए होती है, जैसे कोई नया आविष्कार हुआ है तो उसे इन्वेंशन कहते हैं और उस आविष्कार में कोई प्रगति की जाती है, कोई मॉडरेशन होती है या कोई नई डेवलपमेंट होती है या की जाती है तो वो इनोवेशन होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे ले लें तो थॉमस एल्वा एडिसन ने बल्ब की खोज की थी तो वो एक इन्वेंशन था, लेकिन बल्ब में बाद में एलईडी बल्ब आया, सीएफएल आया, ट्यूबलाइट आई, तो ये सब इनोवेशन के तहत हुआ। अब आप समझ रहे होंगे कि इनोवेशन किसे कहते हैं। जब भी कोई चीज़ आविष्कारित हो जाती है तो वह अपने प्रथम चरण में होती है, फिर उसमें कुछ डेवलपमेंट किया जाता है, उसकी एक्यूरेसी को बढ़ाई जाती है और उसमें नई नई चीज़ें उभर कर आती हैं, तो ये इनोवेशन के तहत ही होता है। जैसे उदाहरण के तौर पे और भी ले सकते हैं, जैसे कि पहले आप टेलीफोन यूज करते रहे होंगे, सेल फ़ोन यूज करते रहे होंगे बटन वाले, उसमें आप मैसेजेस नहीं कर सकते थे, इतने अच्छे तरीके से नेट नहीं चला सकते थे। लेकिन आज के समय में इनोवेशन के तहत इतने अच्छे अच्छे स्मार्टफोन्स आ गए हैं जिसमें आप फास्ट नेट चला सकते हैं और भी चीज़ें फंक्शन कर सकते हैं। इसी प्रकार से पहले कंप्यूटर के बारे में भी आप समझ रहे होंगे कि डेस्कटॉप होता था, वही पुराने कंप्यूटर जिस जिसमें स्टोरेज कम होते थे, फिर इसका भी विकास हुआ, डेवलपमेंट हुई और इनोवेशन के तहत आज आप हथेली पर एक छोटे से लैपटॉप में पूरे कंप्यूटर का संचालन कर सकते हैं और इनोवेशन से हमारी डेली लाइफ ईजी हो जाती है।
इनोवेशन चाहे इलेक्ट्रॉनिक में हो, आईटी क्षेत्र में हो या किसी भी फील्ड में हो, इससे प्रोडक्ट यूज़र फ्रेंडली हो जाता है और वो एक्यूरेट होते चले जाते हैं। और इसी इनोवेशंस को बढ़ावा देने के लिए ये इंडेक्स बनाया गया है। ये हर साल जारी किया जाता है। ये Global Innovation Index 2007 से लगातार जारी किया जा रहा है। पहली बार ये इंडेक्स वर्ल्ड बिजनेस नाम के ब्रिटिश मैगजीन द्वारा जारी किया गया था। अगर इस बार के Global Innovation Index के बारे में बात करें तो इस बार भारत की रैंकिंग में सुधार हुआ है। पिछले वर्ष यानी 2020 में भारत की रैंकिंग 48वीं थी, जो 2021 में 46वीं हो गई है। हमारे भारत ने पिछले कई वर्षों में अपनी रैंकिंग में काफ़ी सुधार की है। 2015 में भारत इक्यासीवें स्थान पर था और अब छियालीसवें स्थान पर आ चुका है। भारत टॉप 50 में इनोवेटर देशों की लिस्ट में शामिल हो गया है। हालांकि इसमें एक सौ तिरानवे देश हैं, लेकिन इसमें टोटल 132 देशों की रैंकिंग की गई है। अब इनोवेशन को मापने के लिए WIPO ने कई मापदंड बना रखे हैं, जिसके अनुसार रैंकिंग की जाती है, जिसमें ह्यूमन कैपिटल और research, infrastructure, credits, investment, linkage, creation, absorption और क्रिएटिव ऑफ आउटपुट के आधार पर किया जाता है। अब Global Innovation Index 2021 रैंकिंग यहाँ पे आप लिस्ट देख सकते हैं, जिसमें फर्स्ट रैंक पर यहाँ पर Switzerland है, जिसका स्कोर 65.5 है और ये इनकम ग्रुप रैंक में भी नंबर वन पे है और रीजन रैंक में भी नंबर वन पे है। इसके बाद स्वीडन है और उसके बाद यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है। ये पिछले साल भी फर्स्ट, सेकंड और थर्ड रैंक पर थे। चौथे रैंक पे यूनाइटेड किंगडम है और अगर चाइना की बात करें तो ये ट्वेल्थ रैंक पे है। और अपने देश भारत की बात करें तो ये रशियन फेडरेशन के नीचे छियालीसवें रैंक पे भारत है, जिसका स्कोर 36.4 है और ये अपने रीजन में यानी मध्य दक्षिणी एशिया की 10 अर्थव्यवस्थाओं में पहले स्थान पर है। अब आप पूछेंगे कि पाकिस्तान कहाँ है, तो यहाँ पर आप नाइन्टी नाइन्थ रैंक पर पाकिस्तान को देखेंगे, जिसका स्कोर पॉइंट ट्वेंटी फोर पॉइंट फोर है। पाकिस्तान का भी स्थान पिछले वर्ष से काफ़ी सुधरा है। पिछले वर्ष पाकिस्तान का स्थान एक सौ सातवां था। यहाँ पर पिछले वर्ष की लिस्ट है, जिसमें हाई इनकम इकोनॉमीज़ में आप देखेंगे Switzerland, स्वीडन और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, जैसा कि मैंने बताया था। और यहाँ पर Bharat lower middle income economies में फोर्टी एट्थ रैंक पे India है और वियतनाम फर्स्ट रैंक पर था। हमारे भारत ने अपने प्रदर्शन का श्रेय परमाणु ऊर्जा विभाग, विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग, जैव प्रौद्योगिकी और अंतरिक्ष विभाग के द्वारा जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाई गई है उसे दिया है। और भारतीय सरकार ने इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए कई योजनाएं भी शुरू की हैं, जैसे startup India, startup hub, made in India, Atal innovation mission, Samriddhi Yojana और भी कई योजनाएं शुरू की हैं। तो ये थी पूरी जानकारी Global Innovation Index 2021 के बारे में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Please like, subscribe and comment.